नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका वैदिक नौलेच चैनल में आज हम आपको बताएंगे कि लाल रंग के हाथी रखने से आपको क्या लाब होगा आज का ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी तबा दें ताकि आपको हमारे चैनल की नए नए अपडेट्स मिलते रहें इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो करें हाथी को एक पवित्र जीव माना गया है इसी प्रकार वास्तु और फैंक्श्वी विज्ञान में भी हाथी की मूर्ती पेंटी या चित्र रखना बहुती शुब बताया गया है हिंदू मानिताओ के अनसार हाथी धन की देवी मालक्ष्मी के दोनों तरफ खड़े होकर उनकी सेवा में रहते हैं यदि हम स्वर्ग के राजा इंद्र की बात करें तो एरावत हाथी उनका वाहन है चलिए जानते हैं कि लाल रंग का हाथी कौन से दिशा में रखने से क्या क्या फाइदा होगा वास्तु के अनसार उत्तर और दक्षिन दिशा में लाल रंग का हाथी रखने से आपको समाज में मान सम्मान और यश्व राप्त होता है यदि आप अपनी कारिस्थल या व्यक्तिगत यश्व के लिए यह उपाय करना चाहते हैं तो आप दक्षिन दिशा में लाल हाथी रखें लेकिन अगर आप अपनी फर्म की यश्व और प्रतिष्ठा को बढ़ाना चाहते हैं तो उसके लिए उत्तर दिशा को लाल हाथी लगाने के लिए चुनें आपको अपने उद्देश्य में सफलता मिलेगी ये थी जानकारी कि लाल रंग का हाथी कौन सी दिशा में रखने से आपको पाइदा होगा इस बारे में अगर आपको पसंद आया हो तो प्रीस इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें बहनेवार